Hello students, आज हम देखने वाले Analysis and Interpretation of Accounts इस Chapter का Vertical Common Size Related Question तो यहाँ पर आपको Vertical Income Statement पूछा गया है, देखिए तो from the following particulars, prepare Vertical Common Size Income Statement इसके पहले हमने Balance Sheet के Questions किये जहाँ पर हमें Common Size बनाना था और अब हम लोग देख रहे है, Income Statement जो है आपको Common Size का बनाने के लिए कहा गया है अब अज मेरा कंपनी for the year ended 31st March 2018 आप देख पाएंगे आपे Trading Account and Profit and Loss के Element दिये हुए So Common Size के लिए Format आपका Balance Sheet के लिए जिस तरह से आप बना रहे थे उसी दरह से यहाँ पर भी बनाना होगा तो पहले हम लोग vertically arrange कर देंगे elements को और उसके बाद हम percentage calculate करेंगे ठीक है, तो क्या-क्या दिया हो है पहले कौन सी चीज़े कौन सी heading में आएगी वो discuss कर लेते हैं तो सबसे पहले opening stock जो है वो आपका कौन सा इसमें आएगा COGS में आता है purchases हम cost of goods world में लिखते हैं COGS में फिर आपको interest on debencer दिया गया है तो यह आपका क्या होता है जो हम लोग net profit before interest after interest लेते हैं उसमें interest minus करते हैं तो वहाँ पर आपको interest less करना होगा फिर आपको depreciation on furniture दिया गया है तो यह आपका क्या हो जाएगा administration expense में आ जाएगा उसके बाद depreciation on machinery दिया है अब यह क्योंकि factory का expense है इसलिए हम इसको cost of goods world में दिखाएंगे फिर हमें administration expenses दिया हुआ है तो यह हमारा किदर आ जाएगा office expense, administration expense में selling expense, selling expense में आएगा carriage outward भी मुझे कहां लिखना होगा selling expense में ही लिखना होगा ठीक है, उसके बाद loss by fire दिया हुआ है तो यह actually हमारा non operating expense है fire की वाज़े से अगर हमारा loss हो जाता है तो वो हमारा normal expense नहीं है, वो abnormal है तो उसको हम लोग non operating कहेंगे wages जो है, वो हमारा कहां आजाएगा COGS में, फिर आपको provision for tax दिया हुआ है, तो last में profit before tax, फिर tax minus करते हैं और profit after tax मिलता है तो वहाँ पर हमें यह tax का amount लेना होगा net profit को हमें कुछ भी करना नहीं होता कभी भी, फिर हम लोग देते हैं sales, तो यह हमारा starting point होगा, right, income statement में सबसे पहला item क्या आता है आपका sale, closing stock जो है यह आपके cost of goods sold के heading में आएगा तो यह जो भी चीज़े हमने debit में देखी वो सारी plus होंगी, और उसमें से closing stock क्या करेंगे हम, minus करेंगे तो हमें COGS का amount मिलेगा इसके आता आपको dividend दिया हुआ है क्योंकि यह credit side में दिया है, इसका मतलब dividend क्या है, received है और dividend received हमाले लिए income है लेकिन हमारा main business का income नहीं है इसलिए हम इसे कहा लिखने वाले non operating income है ठीक है, तो अभी हमने जो जो elements discuss किये, उसके हिसाब से हम इने vertical format में arrange कर देते है and then हम common size का जो percentage है वो हम लोग find करेंगे तो पहले मैं format ले लेता हूँ, सबसे पहले solution में हम लोग company का नाम लिखेंगे common size income statement बना रहे हम और यह हमारा format, तो पहले हम लोग particulars amount amount दो column बनाए हमने, inner column और outer column है, जहाँ पर sub heading होगा उसको inner column में लिखकर total बहर लेंगे ठीक है, और इन columns के इसाब से यहाँ पर दो percentage बनाए हुए तो जिस amount का column, जिस element का amount आपने जो है, वो first इसमें लिखा हुआ है column में, उसका percentage आप first column में लिखेंगे यहाँ पर वैसे अगर कोई element है, जिसका amount आपने second column में लिखा हुआ है, तो उसका percentage आपको यहाँ पर second column में लिखना होगा, ठीक है? So first के लिए first percentage और second के लिए second percentage है तो पहले हम लोग vertically arrange कर देते हैं फिर हम देखेंगे कि यह percentage कैसे calculate करने हमें तो पहले हमारा starting point income statement में क्या होता है हमारा sales तो यहाँ पर हमें sales कितना दिया गया है question में that is 60 lakhs, तो पहले हमें भी मैंने format ले लिया अभी हम लोग first item ले लेते है sales amount दिया गया हमे 60 lakhs, sales में से हमें क्या करना होता है cost of goods sold less करना है तो हम लोग heading ले लेते हैं, less cost of goods sold उसमें पहला item के आ जाएगा आपका opening stock दिया हुआ है कितना 3 lakhs, तो वो लिख देते हैं ठीक है, उसके purchases भी COGS में आता है आपका amount दिया हो गया है, 32 lakhs, 10,000 उसके बाद interest आपको बाद में लेना है, इसमें से और कौन सा items जो है, वो आपके COGS में आते हैं, तो हमारा wages आता है, फिर depreciation and machinery भी आएगा, पहले wages लिख देते हैं, ठीक है फिर depreciation and machinery, क्योंकि यह भी factory का खर्चा है, तो इतने ही आपको expenses दिया हुए, और एक आपको closing stock दिया था, तो इसे आपको COGS में क्या करना होता है, less करना होता है, तो COGS के बाकी जो element से, उसमें से closing stock क्या हो जाएगा, less हो जाएगा, उसका amount दिया गया है, 3,60,000 अब इतने part को मैं solve करता हूँ, तो मुझे क्या मिल जाएगा, मेरा cost of good sold का value मिल जाएगा, जो 3,00, 32,10,000 plus 3,00, plus 30,000, minus 3,60,000 करेंगे, तो आपको यहाँ पे cost of good sold मिलेगा, अब इस cost of good sold में से, हम sales में से, हम cost of good sold जब minus करेंगे, तो हमें क्या मिल जाता है, हमारा gross profit मिल जाता है, तो अभी इन दोनों को minus करना है, 60,00, minus 34,00, 80,000 तो यह आपको देगा, 25,00, 20,000 gross profit के बाद, हम लोग इसमें से क्या minus करते हैं, operating expenses, ठीक है, operating expenses तीन तरीके के है, administration expense, selling expense, और finance expense, तो यहाँ पर पहले मुझे लेना है, administration expense, तो office related कौन से कौन से खर्चे हमें दिये थे, तो एक तो था हमारा depreciation on furniture, और administration expense करके अलग से दिया हुआ है, तो यह दोनों को मुझे administration expense में लिखना पड़ेगा, तो मैं खाली यहाँ पर heading लिख रहा हूँ, administration expense, उसके अंदर depreciation on furniture ले रहा हूँ, पहले 15,000, और हमारा जो actual में depreciation expense दिया है, sorry, actual में हमें additional expenses दिया हुआ है, 4,41, वो हम लोग other करके लिख देंगे आपे, ठीक है, उसके बाद selling expenses अभी आपको लेने है, तो selling expense again heading लिखता हूँ में, उसमें sales से related कौन से कौन से खर्चे हैं, तो selling expense है, और carriage outward है, तो पहले मैं आपे लिख देता हूँ, carriage outward, कितना दिया हुआ है, carriage outward, 3,15,000, उसके बाद हमारा जो selling expense दिया हुआ, उसको मैं other करके लिख देता हूँ, right, कितना दिया हुआ है, 7,53,000, ठीक है, इसके बाद finance expense आता है, लेकिन सम के अंदर हमें कोई भी finance expense दिया नहीं था, तो हम इन चारों amounts को add करेंगे, 15,000, 4,41,000, 3,15,000 और 7,53,000 तो आपको operating expense जो है वो total पता चल जाएगा, तो इन चारों को add करके आपको total expense मिल रहा है, 15,24,000 अब मैं gross profit में से operating expense जो है total minus कर देते हैं, तो हमें क्या मिल जाएगा हमारा operating profit before interest, so 25,20,000 minus 15,24,000 करेंगे, तो आपको आपका operating profit before interest, जो है वो मिलेगा, ओके 9,96,000 अब इसमें से interest minus करते हैं, तो हमें debenture interest देखें कितना दिया था, so वो लिख देंगे आपर, interest on debenture 1,50,000, अब interest minus करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, operating profit after interest, इसके बाद आपको 9,96,000 में से 1,50,000 minus कर देना है, तो आपको यहाँ पर answer मिल जाएगा, 8,46,000, इसके बाद आप non operating items consider करते हैं, और last में tax, ठीक है, तो non operating में सबसे पहले आपको non operating income लेना है, so non operating income में आपको क्या दिया गया है, dividend, तो वो ले लेते हैं, कितना amount आ रहा है, 39,000, उसके बाद non operating expense आपको लेना है, उसमें आपको कौन सा था non operating expense आपका loss by fire, तो वो ले लेते हैं, तो यहाँ पर हमने खाली heading लिखा है non operating income, उसके अंदर उस income का नाम लिखा हैं आपने dividend, फिर ऐसी non operating expense heading लिखा हमने, जिसको less करना होता है, और उसमें उसका नाम लिखा हमने loss by fire amount है 15,000, तो अब मेरा जो operating profit after interest मुझे मिला था, उसमें मैं पहले dividend का amount 39,000 प्लस कर दूँँगा, फिर मैं loss by fire का 15,000 माइनस करता हूँ, तो मुझे answer मिल जाएगा मेरा net profit before tax, और वो आ जाएगा आपको 8,70,000, इसमें से मुझे tax minus करना है, तो हमारे provision for tax का amount कितना दिया था, 4,35,000 तो वो ले लेते हैं, और 8,70,000 में से मैं ये tax का amount minus करूँगा, तो मुझे answer मिल जाएगा, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, net profit after tax, तो 8,70,000 में से 4,35,000 minus करेंगे, तो आपको answer 4,35,000 ही आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर हमने जो देखिए पहले, चीजों को vertical format में arrange कर दिया है, और अब हम आ जाते हैं, common size के calculation पर, तो students, balance sheet में जब हम common size बनाते थे, तो अब हम लोग percentage के लिए क्या करते थे, हम हमारे total capital employed को, right, hundred consider करते थे, right, बट यहाँ पर आपको balance sheet नहीं है, यह तो आपका income statement है, तो उस case में जो है, यहाँ पर balance sheet की तरह total तो होता नहीं है, तो यहाँ पर हम लोग hundred किसको ले, तो यहाँ पर याद रखना है कि vertical income statement के लिए, आप sales के amount को, net sales के amount को जो हमेशा क्या लोगे, hundred लेंगे, और उसके इसाब से बाकी सारे amounts आपको जो है वो find करने होंगे, ठीक है, तो यहाँ पर मैं net sales के amount को, यानि कि मेरा amount दिया हुआ 60 lakh, उसको hundred ले लेता हूँ, और इसके इसाब से हम लोग बाकी सारे amounts क्या करेंगे, find करनेंगे, अब यह find करने के लिए same formula जो हम balance sheet में यूज़ करते थे, तो मैं आपको बता देता हूँ, हमारा formula क्या था, तो इसके लिए आप अपना पहले calc ले लिजिए, because calc में यह आप calculation देखेंगे, तो आपको एक ही step में सारे के सारे amounts का answer जो है, वो क्या होगा, मिल जायाएगा, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो हमारा amount है, जिसको हमने base लिया है, और उसको हम लोग percentage क्या लिख रहे हैं, 100 लिख रहे हैं, एक बार into press करना है, फिर आपको first value जिसका percentage find करना है, वो आप put करेंगे, 3 lakhs, और फिर equal to press कीजिए, तो आपको answer मिलेगा 5, मतलब यह 3 lakhs का percentage कितना रहने वाला है, 5 रहेगा, ठीक है, अब कुछ भी erase किये बिना, आप खाली क्या करेंगे, next value पुट करेंगे, 32 lakhs, 10,000, कुछ भी press नहीं करना है, into दबाना नहीं है, कुछ students गलती से बाद में, into दबाते हैं, फिर value डालते हैं, और equal to डालते हैं, तो answer change हो जाएगा, आपको यहाँ पे पहले 100, divided by 60 lakhs, into, first वाला value लेना है, जो find करना है, और equal to करेंगे, तो आपको answer मिलेगा, फिर आपको खली next value, equal to, next value, equal to, next value, equal to, इतना ही करना है, ठीक है, so 32 lakhs, 10,000 अगर आप डालते हो, equal to press करोगे, तो आपको answer मिलेगा, 53.5, ठीक है, फिर 3 lakhs डालोगे, तो answer सेम ही आएगा, क्योंकि 3 lakhs का, देखो, आपने 5 निकाला हुए अल्रेड़ी, तो 3 lakhs डालेंगे, और फिर चेक करोगे, तो answer के आएगा, आपको, सेम आएगा, 5 ही आएगा, बट यहाँ पे 30,000 के लिए, मैंने बताया आपको, 30,000 के लिए, हम लोग क्या बोल रहे है, 0.5 मिल रहा है आपको, ठीक है, तो यहाँ पे लिख दिया, उसके बाद 3 lakhs 60,000 के लिए, आपको क्या मिलेगा, 6, ठीक है, फिर, इसी तरह से हम लोग करते जाएंगे, तभी आपको continue में ही, 34,80,000 equal to press करना है, तो आपको answer मिल जाएगा, 58, 25,20,000 equal to press करेंगे, answer मिलेगा आपको 42, उसके बाद 15,000 equal to press कीजिए, तो आपको answer मिलेगा, 0.25, फिर, 4,41,000 equal to press कीजिए, तो आपको answer आजाएगा, 7.35, यहाँ पर continue करना है हमें, जहाँ पर हमने देखिए, amount inner column में लिखे हुए है, उसका percentage हम लोग, पहले वाले percentage में लिख रहे हैं, जो amount outer column में है, उसका amount हम लोग, बाहर के percentage वाले column में लिख रहे हैं, ठीके, तो 3,15,000 equal to press करेंगे, answer मिलेगा 5.25, 7,53,000 equal to press करेंगे, answer मिल जाएगा आपको 16.6, फिर 1,50,000 equal to press करेंगे, answer मिलेगा आपको 2.5, फिर 8,46,000 equal to press करेंगे, answer मिल जाते हैं, आपको 14.10, 39,000 equal to press करेंगे, answer आजाएगा आपको 0.65, 15,000 equal to press करेंगे, आपने अल्डेडी निकाला भी है, तो आप same value भी लिख सकते हैं, या आप put करेंगे तो भी चलेगा, 4,70,000 equal to press करेंगे, answer मिलेगा 14.5, 4,35,000 equal to press करेंगे, answer मिलेगा 7.25, next वाला value भी same ही है, तो आप same answer भी लिख सकते हैं, या calculate करोगे, तो भी वही मिलेगा 7.25, इस तरह से common size में, अगर आपको income statement बोला है, तो आपको solve करना है, पहले आप क्या करेंगे, जो भी elements हमें दिये हुए, उनको आप vertical form में arrange कर देंगे, arrange करने के बाद, क्योंकि ये income statement है, तो यहाँ पर हम लोग हमेशा net sales, जो amount होगा, उसको हम क्या करेंगे, 100 consider करेंगे, और मैंने आपको भी step बता दिया है, calculate easy करने के लिए, write की 100 divided by जो भी value है, आपका वो करेंगे, एक बार into press करके, आपको खाली value equal to, value equal to, value equal to, value equal to, ऐसे करते जाना है, तो आपको सारा पूरा जो sum है, उसका answers मिल जाएगा, तो यहाँ पर हमारा यह जो sum है, वो complete हो जाता है, स्टुडेंट्स अब आप हमारे WhatsApp broadcast group को भी जॉइन कर सकते हैं, for free notes, assignment, and all the latest updates related to exams, to join the free WhatsApp group, आपको जो है, आपका नाम, class और आपका location का नाम, इस WhatsApp number पर send करना है, and you will be added to the WhatsApp broadcast, तो अगर आपको हमारी एक्षेश पसंद आते हैं, तो हमारे वीडियो को like और comment करें, और इन्हें अपने friends के साथ share करना ना भूले,